नमस्कार, आदाब। हफ्ते की बात उर्मिलेश के साथ के इस अंक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ के चुनावों के बारे में और इसी विषय में हमारे साथ बात करने के लिए एक बार फिर से स्टूडियो में मौजूद है उर्मिलेश जी। न्यूज़ क्लिक स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत। तो पहला सवाल तो यही कि छत्तीसगढ़ का ये चुनाव इतना महत्वपूर्ण क्यों क्यों है?
आ, आपका सवाल जायज़ है क्योंकि देखिए पाँच जगह चुनाव हो रहे हैं, सभी महत्वपूर्ण हैं हमारे हिसाब से, क्योंकि हम तो मानते हैं कि मिज़ोरम जो नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है और जो भारत की अवाम या भारत का मीडिया, भारत के सियासतदान नॉर्थ ईस्ट में जब चुनाव होते हैं तो उनको बहुत महत्व से नहीं लेते। मेरा मानना है कि बिल्कुल हर एक राज्य को महत्वपूर्ण माना जाना चाहिए। लेकिन ये आपकी बात सही ज़रूर है कि जितने चुनाव हो रहे हैं, मध्य प्रदेश बड़ा राज्य है उसके हिसाब से, हाँ, लेकिन छत्तीसगढ़ का जो मामला जहाँ सिर्फ 90 सीट्स हैं वो इसलिए महत्वपूर्ण बन गया है क्योंकि राजस्थान के बारे में जैसे माना जा रहा है कि वहाँ नतीजे लगभग क्लियर हैं, है? इवन जो ओपिनियन पोल्स जो किसी एक पार्टी किसी एक नेता के लिए ओपिनियन बनाने का काम केवल करते रहते हैं, वो भी मान रहे हैं कि राजस्थान में स्थिति <clears throat> बिल्कुल क्लियर है। लेकिन मध्य प्रदेश के बारे में माना जा रहा है कांटे की लड़ाई है, अब पता नहीं कौन जीतेगा कौन हारेगा, हम उस उस बहस में नहीं जाएंगे, ये काम हम टीवी चैनलों के लिए छोड़ देते हैं। लेकिन राजनीतिक कारणों से, आर्थिक कारणों से और देश की सियासत को लेकर जो डिस्कोर्स है कि भाई किधर जा रही है राजनीति, कहाँ जाना इसको चाहिए, अवाम क्या चाहती है, कॉरपोरेट क्या चाहता है, उस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें तो वाकई छत्तीसगढ़ की जो चुनावी राजनीति है वो बहुत अहम हो गई है देश के लिए। कुछ महत्वपूर्ण जो फैक्ट्स हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं संक्षेप में। एक तो ये कि छत्तीसगढ़ में तीन बार से Raman Singh की सरकार है। वो ये चाहते हैं कि हम किसी कीमत पर इस बार भी चुनाव जीतें। अभी उनके जितने इंटरव्यू मैं देख रहा था उस इंटरव्यू में वो अपनी पार्टी के मैनिफेस्टो के बारे में, अपनी पार्टी की स्थिति के बारे में कम बोलते हैं और Ajit Jogi और बसपा के बीच में जो गठबंधन हुआ है उसके बारे में ज़्यादा बोलते हैं। वो ये कहते हैं कि देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर है ये अलायंस, ये जो ये जो बसपा और जोगी जी का अलायंस है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। ये हर एक अखबार के इंटरव्यू की उनकी हेडलाइन रही है। तो एक तो ये कि कहीं ना कहीं Raman Singh को ये लगता है कि आमने सामने की लड़ाई में वो शायद मुश्किल में है, अगर ये लड़ाई किसी तरह हल्की फुल्की भी त्रिकोणीय बने तो इससे वो अपनी स्थिति को थोड़ी सुधार सकते हैं। तो एक तो ये पहलू बनता है। दूसरा पहलू बनता है कि देखिए छत्तीसगढ़ एक ऐसा सूबा है जहां जो दो अनुसूचित जनजाति की आबादी है, ट्राइबल्स की आबादी है, तकरीबन बत्तीस तैंतीस फीसदी है। तो आबादी के हिसाब से अगर ट्राइबल्स का देखा जाए पर हिस्सेदारी तो बहुत बड़ी है, लेकिन उस सूबे में हिस्सेदारी में, सियासत में, अर्थ संरचना में, वहाँ के एजुकेशन में, वहाँ के मीडिया में आदिवासी क्यों नहीं हैं, या अगर आज तक नहीं उनकी हिस्सेदारी दी गई तो उसकी क्या वजह है? एक तो इस यह सवाल भी चुनाव में उठ रहा है, खासकर बस्तर के इलाके में। बस्तर में ही पहला चरण है जहां 12 सीटें हैं। 12 सीटों में पिछली बार भी विपक्ष जब सरकार उसकी नहीं बनी थी तब भी उसको हाईएस्ट सीटें मिली थीं, 8 के आसपास मिली थी और 4 सीट BJP को मिली थी। तो एक तो ये भी महत्वपूर्ण कारण। तीसरा जो अति महत्वपूर्ण कारण मुझे नजर आता है कि भारत का एक ऐसा राज्य छत्तीसगढ़ है जहां किसी भी कॉर्पोरेट का आप नाम ले लीजिए, किसी भी बड़े उद्योगपति का नाम ले लीजिए, आप उसको छत्तीसगढ़ में कारोबार करते हुए पाएंगे। खदानें हैं, और खदानें भी किसकी हैं? कोई ऐसा बहुमूल्य रतन नहीं है, कोई ऐसा रत्न नहीं है जिसको कहते हैं ना मिनरल, जो छत्तीसगढ़ में नहीं पाया जाता। तो छत्तीसगढ़ की ज़मीन के नीचे गड़े हुए मिनरल्स पर देश के सारे बड़े कॉरपोरेट्स की निगाह है, और कॉरपोरेट्स और भारत की जो मौजूदा सत्ता संरचना है उसके कितने गहरे रिश्ते हैं, ये चुनाव में मुझे लगता है कि इनकी भी दुंदुभी कहीं ना कहीं चुनाव में बज रही है। और देखना ये होगा कि ये इनके समीकरण चुनाव में क्या असर डालते हैं। तो इसलिए मैं मानता हूं कि ये बड़े महत्वपूर्ण चुनाव है।
जी। अ, आपने अ, जो बात की कॉरपोरेट्स की और ख़ास तौर से छत्तीसगढ़ में जो आदिवासियों का इतना इतनी बड़ी जनसंख्या है, इसी से जुड़ा हुआ एक सवाल ये है कि अ, मोदी जी ने भी बोला कि छत्तीसगढ़ में इससे पहले कभी ऐसा विकास हुआ नहीं है। तो वहाँ के विकास की दरअसल ज़मीनी हकीकत क्या है? क्योंकि आदिवासियों की बात करें तो वहाँ पे यही है कि उनकी ज़मीनें लेकर कॉरपोरेट को दी जा रही हैं, खदानें जो माइनिंग की जिसकी आपने बात की वो भी ज़्यादा से ज़्यादा प्राइवेट सेक्टर को दिया जा रहा है, जो कि बहुत बड़ा रेवेन्यू है सरकार के लिए, लेकिन उसको आप निजी हाथों में दे रहे हैं। तो ये किस विकास की बात कर रहे हैं?
मुझे भी नहीं समझ में आया जब मैंने Times of India, Indian Express, जितने बड़े अखबार हैं, टेलीविज़न चैनल, मोदी जी को कहते हुए सुना आ, आ, कि भाई इतना विकास किसने किया था आज तक, वो कैसा विकास है ये नहीं समझ में आया। देश के जो सौ सबसे पिछड़े ज़िले हैं उसमें सर्वाधिक ज़िले छत्तीसगढ़ से हैं। I mean अगर उड़ीसा, छत्तीसगढ़ जैसे जो सूबे हैं वहाँ से ये राज्य करीब करीब आठ या दस डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं सौ ज़िलों में वो छत्तीसगढ़ से आते हैं। छत्तीसगढ़ जो है पूरे देश की जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है आ, और सभी स्टेट्स का जो एक आ, सूची जो बनी है आ, उसमें अगर राज्यों को ले लें और उसके साथ साथ यूनियन टेरिटरी को ले लें, केंद्र शासित क्षेत्रों को ले लें, तो सैंतीस के आसपास आते हैं। इसमें छत्तीसगढ़ का जो रैंक है वो इकतीसवां है।
यानी भारत के सैंतीस राज्य और केंद्र शासित क्षेत्रों में मोदी जी के मुताबिक, Raman Singh जी के मुताबिक अत्यंत विकसित हो चुके राज्य छत्तीसगढ़ की रैंक इकतीसवीं है। अब आप कल्पना कीजिए। दूसरी बात कि आबादी जो छत्तीसगढ़ में आदिवासियों के है बत्तीस फीसदी है, लेकिन छत्तीसगढ़ में उद्योग को ले लीजिए, व्यापार को ले लीजिए, सियासत को ले लीजिए, शिक्षा को ले लीजिए, आप वहाँ के जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें प्रोफेसर्स की नियुक्तियों को ले लीजिए, और तो और छोड़िए पत्रकारिता को ले लीजिए, आप कहीं क्या आदिवासियों को ऐसी पोजीशन में देखते हैं जो लगे कि उनका पार्टिसिपेशन बढ़ रहा है? तो आखिर किस तरह के विकास की ये बात कर रहे हैं? आप झुग्गियों को देखिए, आई मीन पूरे छत्तीसगढ़ में आप अगर झुग्गियों की संख्या देखेंगे, झुग्गी झोपड़ियों की, तो पूरे देश में सर्वाधिक झुग्गी झोपड़ियां छत्तीसगढ़ में आप पाएंगे। और मजे की बात यह है कि जो साक्षरता दर है वह भी सत्ताईसवें स्थान पर है छत्तीसगढ़ देश में, सत्तर फीसदी के आसपास साक्षरता दर है। तो आखिर किस तरह के विकास की बात कर रहे हैं? हाँ, एक मामले में विकास छत्तीसगढ़ का हुआ है कि सत्ता संरचना जो आज है, जो पार्टी आज सत्तारूढ़ है, उसके जो बहुत प्रिय पात्र हैं कारपोरेट अदानी साहब की बहुत सारी, पहले वहाँ ज़्यादा नहीं था कारोबार, अब उनकी खदानें, अब उनका कारोबार बढ़ गया है, अंबानी का बढ़ गया है। जितने आप किसी भी देश के बड़े पूंजीपति का नाम लीजिए, कॉर्पोरेट का लीजिए, वो हजारों करोड़, सैकड़ों करोड़ जो है छत्तीसगढ़ की खदानों से निकाल रहा है। ये विकास जरूर हुआ है।
अ, एक जो वहाँ की सियासत में अभी आ, हम देख रहे हैं, जिसका जिक्र आपने भी किया, बसपा और जोगी के जो अलायंस हुआ है, वो आपको आ, क्या लगता है कि इस चुनावों में किस तरीके से अपना भूमिका निभाएगा ये अलायंस?
देखिए, मैं समझता हूं कि आ, किसी भी राजनीतिक दल को मोर्चेबंदी करने का या मैदान में उतरने का चुनाव में बिल्कुल अधिकार होना चाहिए और बिल्कुल ये नहीं कहा जाना चाहिए कि साहब अमुक दल को ये आ, नहीं लड़ना चाहिए चुनाव, आ, क्योंकि आमने सामने की लड़ाई में एक दल को हराना ज़रूरी या गैर ज़रूरी है। ये इस लॉजिक को मैं नहीं मानता। लेकिन हमारा ये कहना है कि अगर विपक्ष जो आज है, अगर वो ये समझता है कि आज भारत की जनता के लिए, भारत की अर्थव्यवस्था के लिए, भारत की तरक्की के लिए, भारत के संविधान की रक्षा के लिए अगर कहीं कोई खतरा है तो कैसे उस खतरे से निपटा जाए, अपोजिशन के बीच में कैसे कॉमन मिनिमम अंडरस्टैंडिंग बनाई जाए जिससे कि इस तरह की चीज़ों को हम रोक सकें, तो मुझे लगता है कि ये एक स्ट्रेटजी हो सकती है। मैं एक जर्नलिस्ट के तौर पे कह रहा हूँ, मैं कोई राजनेता नहीं हूँ और राजनीतिक दलों को अधिकार है कि वो अपने ढंग से रणनीति बनाएं, लेकिन जो मैं सोचता हूँ उसके हिसाब से आ, मुझे लगता है कि जो ये तीसरा जो मोर्चा बनाने की कोशिश की गई है आ, उसमें एक बड़ी दिक्कत है। दिक्कत यह है कि यह तीसरा मोर्चा भी ठीक से नहीं बन पाया है। वहाँ आम आदमी पार्टी है, वहाँ दूसरे जो लेफ्ट ग्रुप्स हैं, तो I mean जिस तरह की का ये ये जो मोर्चा बना है, उसने सामाजिक स्तर पर कोई नई मोर्चेबंदी नहीं की है। पहले भी BSP को चुनाव वहाँ अकेले लड़ती थी और BSP चार एक परसेंट वोट पाती थी और जो परसेंटेज ऑफ वोट में डिफरेंस Congress और BJP का था वो एक परसेंट से भी कम था, लेकिन सीटों की संख्या में आ, बिल्कुल तब्दीली थी, दस एक सीटें अधिक हो गई BJP की। तो मुझे लगता है कि Ajit Jogi BJP को लेकर कंसिस्टेंट नहीं रहे हैं और छत्तीसगढ़ की सियासत में उनको ये भी माना जाता रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी के जो टॉप नेता हैं, मुख्यमंत्री हैं Raman Singh, उनके साथ उनकी दोस्ताना है। और ये दोस्ताना का जो मामला है इसी को लेकर Congress में उनको लेकर झगड़ा हुआ कि भाई आप एक तरफ Raman Singh से दोस्ती भी करेंगे और Congress के टॉप नेता भी बने रहना चाहेंगे, ये संभव नहीं है। और राहुल गांधी ने उनको फिर रास्ता दिखाया बाहर का। तो ऐसी स्थिति में मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं Ajit Jogi कोई ऐसा ज़रूर उनको लेकर एक संदेह है, सवालिया निशान उनकी सियासत पर है कि वो क्या करना चाहते हैं। BSP का जहाँ तक सवाल है, BSP का ज़्यादा ध्यान राष्ट्रीय पार्टी के रूप में अपनी मान्यता को किसी तरह से रखना है ताकि उनको हर राज्य से कुछ न कुछ वोट मिल सके और इसमें Ajit Jogi उनको सहायक बन गए। तो ये एक वजह है जिसकी वजह से मुझे लगता है एक बड़ी मोर्चेबंदी BJP के खिलाफ वहाँ पर नहीं बन सकी।
एक चीज़ जो है इस पूरे चुनाव को लेकर, जो BJP जो जिस चीज़ जिस एक चीज़ को मुद्दा बना रही है वो है ये अर्बन नक्सल का पूरा, जिसमें प्रधानमंत्री भी बोल रहे हैं कि Congress अर्बन नक्सल को सपोर्ट करती है। तो BJP का लग रहा है कि छत्तीसगढ़ में ख़ास तौर से सारा का सारा जो चुनावी अभियान है ये नक्सलवाद और अर्बन नक्सल इसी को लेकर है। तो और जिसको वो एक्चुअली ठीक से एड्रेस भी नहीं कर रहे हैं, वो उसको सिर्फ एक राजनीति के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, आपका सवाल वाजिब है। आ, मैं समझता हूँ कि छत्तीसगढ़ में आ, जो मोदी जी ने कहा, Raman Singh ने कहा विकास के बारे में, अर्बन नक्सल के बारे में, ये चीज़ें हैं, समस्याएं हैं वहाँ पर। और मैं निजी तौर पे ये मानता हूँ कि जो माओवादियों का रास्ता है बस्तर में, वो भारत में बदलाव का रास्ता नहीं हो सकता। माइंडलेस मिलिटेंसी से, मारकाट से चीज़ें नहीं बदल सकती हैं। लेकिन मोदी जी जो कह रहे हैं कि पूरा <laughs> जितने जिसको वो देख रहे हैं विपक्ष में वो सबको अर्बन नक्सल कह रहे हैं, तो ये भी बहुत ही हास्यास्पद है। ये एक तरह की जुमलेबाजी है। वो Congress तक को भी अर्बन नक्सल कह रहे हैं। आप केवल सुधा भारद्वाज, गौतम नौलखा या इस तरह के जो जनपक्षी बुद्धिजीवी हैं, एडवोकेट हैं, जो ईमानदारी से समाज के लिए काम करते हैं, तमाम चीज़ों को अपने त्याग करके, उनको कह रहे हैं, वो तो मान लो एक बहुत दिनों से विवाद चल रहा है, वो तो अब चुनाव में जो विपक्ष में उतरे हैं उनको भी कह रहे हैं। भैया, एक 2013 में इसी विपक्षी पार्टी जो उनके सामने चुनाव लड़ रही है उसके सारे के सारे नेता माओवादियों द्वारा मारे गए थे, बहुत सारे नेता। तो इतनी हास्यास्पद बात जो कर रहे हैं, मुझे लगता है छत्तीसगढ़ की जनता भी उस पर हंस रही होगी, भले देश का जो मुख्य धारा मीडिया है वो न हंस रहा हो। दूसरी बात कि अर्बन नक्सल को या बस्तर में माओवाद को असल जो उसकी समस्या है उसको एड्रेस करने से किसने रोका है? पंद्रह साल से आप सरकार में हैं। पंद्रह साल से सरकार में होने के बावजूद, क्योंकि आप भी मानते हैं, आपका योजना आयोग जो अब नीति आयोग है वो भी मानता है कि उस इलाके में माओवाद की या नक्सलिज्म की जो समस्या पैदा हुई असमानता के कारण हुई, अत्याचार के कारण हुई, सही ढंग से लोगों को मजदूरी या काम न मिलने के कारण हुई। तो अगर इन समस्याओं को आपने एड्रेस किया होता तो समस्या दूर हो गई होती, जैसा बहुत जगह दूर किया जा चुका है। तो ये असफलता आपकी जो है उसको आप छुपा रहे हैं और आप विपक्षियों पर दोष मढ़ रहे हैं, ये तो बिल्कुल ही फिजूल की बात है। दूसरी बात कि देखिए, छत्तीसगढ़ जैसा मैंने पहले भी कहा कि पंद्रह साल से BJP के राज में है। एचडीआई में ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स वहां का इकतीसवें नंबर पर है पूरे देश के सभी राज्यों में, केंद्र शासित राज्य छोड़कर, केंद्र शासित राज्य को लेकर। झुग्गियां जो हैं अठारह बीस परसेंट के आसपास हैं। और यही नहीं, गरीबी रेखा से नीचे जो लोग हैं उनकी संख्या भी तकरीबन चालीस फीसदी, thirty nine point nine three percent है, आरबीआई का आंकड़ा ये मैंने देखा है। अब ऐसी स्थिति में आप बताइए कि जिस सूबे में दस जिले देश के सर्वाधिक पिछड़े जिलों में शामिल हों, जहां पर इतनी गैर बराबरी हो, लगभग वो विषमता के मामले में पूरे देश में तीसरे नंबर पर हो, टॉप तीन जो राज्य हैं जहां सर्वाधिक विषमता है, प्रति व्यक्ति आय के मामले में उनतीसवें नंबर पर हो, आप वहां कह रहे हैं कि माओवाद क्यों है? उसके जिम्मेदार तो आप हैं और आप अपनी जिम्मेदारी से बचने के लिए विपक्ष पर इल्जाम लगा रहे हैं। तो मुझे लगता है कि मोदी जी या Raman Singh को पंद्रह साल के वहां के BJP शासन की जो स्थितियां हैं, जो उसकी विफलताएं हैं, उनको जनता के सामने रखकर माफी मांगनी चाहिए। हाँ, ये जरूर है कि विपक्ष की भी कमी है। विपक्ष ने वहां पर कोई ऐसा एजेंडा नहीं पेश किया जिससे कि समस्याओं को सॉल्व किया जा सके, उनका समाधान किया जा सके। इस चुनाव में भी यही कारण है कि विपक्ष में एक साफ बिखराव देता दिखता है और ये भारत की राजनीति की एक बड़ी विडंबना है कि जनता के एस्पिरेशंस जो हैं, जनता कुछ चाहती है और राजनीतिक दल कुछ करते हैं। ये एक अजीब विरोधाभास है।
हमारे साथ अपने विचार साझा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।